Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं कोमल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल komal ki recipe। तो आज हो रहा है बारिश का मौसम, आज नहीं काफ़ी दिनों से हो रहा है। तो आज हम बनाने वाले हैं ब्रेड पॉकेट्स, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और बनाना बेहद आसान है, एकदम क्रंची हैं ये। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ले ली हैं दो ब्रेड, जिनके मैंने चार पीसेस कर लिए हैं, बीच में से काट लिए हैं। आप चाहें तो साइड की ब्राउन वाला पार्ट भी काट सकते हैं। बेसन ले लिया है, कॉर्नफ्लेक्स ले लिया, आप इसकी जगह पोहा ले सकते हैं, ब्रेड क्रम्स ले सकते हैं और इन्हीं से जो है हमारे इसमें क्रंच आएगा। थोड़ा सा लिया है मीठा सोडा और कुछ घर के जो मसाले, हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, ये सब बस। उसके बाद अब हम जो बेसन हमने लिया है उसके अंदर मैं सारे मसाले डाल दूँगी। नमक डाल दूँगी, लाल मिर्च डाल दूँगी, धनिया पाउडर डाल दूँगी। आप इसके अंदर अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने मसाले ऐड करने हैं, कितना चटपटा चाहिए। नींबू भी ऐड कर सकते हैं, मैंने बेसिक से मसाले बताए हैं। उसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक घोल बना लेंगे। घोल बहुत ज़्यादा पतला ना हो, घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना हो। पतला होगा वो चिपकेगा नहीं, वो ब्रेड को बहुत जल्दी गला देगा डिप होते, और बहुत गाढ़ा होगा तो भी बहुत वो मोटे मोटे से हो जाएंगे, तो ठीक ठीक सा हो। उसके बाद एक पिंच मैं इसके अंदर मीठा सोडा डाल रही हूँ, आप इसको स्किप कर सकते हैं या फिर इसकी जगह इनो भी डाल सकते हैं थोड़ा सा। उसके बाद इसको भी कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। अब मैंने लेंगी, लूँगी यहाँ पे एक ब्रेड का पीस, उसको मैं इसके अंदर डिप करूँगी ताकि चारों तरफ जो है बेसन लग जाए। और उसके बाद इस ब्रेड के पीस को हम डालेंगे कॉर्नफ्लेक्स में। आप मैंने ना साबुती कॉर्नफ्लेक्स ले लिए हैं, आप चाहे तो इसे थोड़ा सा हाथ से पीस सकते हैं, मतलब थोड़ा छोटा छोटा कर सकते हैं। उसके बाद एकदम गरम गरम खोलते हुए तेल में हम इनको डाल देंगे और ऊपर कॉर्नफ्लेक्स है तो बहुत जल्दी जल जाएगा, तो झटपट से हमें इसको पलटना है। और जैसे ही आपको लगे कि हाँ अभी ब्राउन हो चुका है तो आप इसको निकाल लेना। और ब्राउन भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कि आपको कितना ज़्यादा ब्राउन रखना है या कितना कम ब्राउन रखना है। तो यहाँ पे मेरी जो ब्रेड पॉकेट्स हैं ये बन चुकी है और ये ना कसम से बहुत टेस्टी बनती है। आप एक बार इस बारिश के मौसम में ट्राई करना, ये ब्रेड पकौड़े को भी फेल कर देगा और एकदम टिक्की को भी फेल कर देगा, क्योंकि इसके ऊपर इतना अच्छा क्रंच आता है ना कॉर्नफ्लेक्स का, बहुत ही अच्छा क्रंच आता है। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में और हमारी ये ब्रेड पॉकेट्स या फिर आपसे कह सकते हैं शाम का गर्मा गर्म नाश्ता बनकर हो चुका है रेडी। थोड़ा सा इसके ऊपर डाल दूँगी मैं चाट मसाला कि थोड़ा एक टेस्ट थोड़ा इन्हेंस हो जाए, और साथ में थोड़ी सी इमली की चटनी डालूंगी। आप हरी चटनी, केचप, किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। साथ में ले लीजिए एक गर्मा गर्म चाय का कप, बाहर हो रही है बारिश और आप लीजिए इसका मज़ा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अब मेरे चैनल पर नए हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ तक वीडियो देखा है तो बाय बाय एंड तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया। टाटा।